Hello friends, this is Amit Gaurav और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Shakti Pumps लिमिटेड के बारे में बात करेंगे, जिसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि इसके प्रमोटर लगातार कंपनी में शेयर को, कंपनी में शेयर एक्वायर कर रहे हैं और अपनी शेयर होल्डिंग पैटर्न को धीरे-धीरे बढ़ा रहे हैं, जो कि किसी भी कंपनी के लिए बहुत ही पॉजिटिव संकेत होता है कि जब उसके प्रमोटर उस कंपनी में अपनी होल्डिंग को बढ़ाते हैं और उसके शेयर को खुद बाई करते हैं। तो इसी पॉइंट को ध्यान में रखते हुए शक्ति यानी Shakti Pumps लिमिटेड की एक छोटी सी Analysis आपके साथ में हम शेयर करेंगे। तो सबसे पहले आप देखिए, इसका जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है दो सौ अड़तीस रुपये चल रहा है। प्रीवियस क्लोज इसका दो सौ तैंतीस था, इसका ओपन प्राइस जो है दो सौ सैंतीस था। इंटरडे में इसने लगभग दो सौ चौवन तक का हाई बनाया और इंटरडे में इसका लो दो सौ पैंतीस का था। और इसका आप वी वैप देखेंगे, वॉल्यूम वेटेज एवरेज प्राइस अगर आप देखेंगे तो दो सौ पैंतालीस है। इसका 52 वीक हाई 307 का है और 52 वीक लो 102 का लो बनाया था। तो वहाँ से रिकवर होते हुए अभी स्टॉक 238 के लेवल पे क्लोज हुआ है। इसमें आप देखेंगे 10% का अपर सर्किट है, 10% का लोअर सर्किट है। यानी कि जब इंटरडे में इसमें सर्किट लगेगा तो 10% तक का सर्किट लग सकता है अप साइड में और डाउन, डाउन साइड में, दोनों में। तो अब जो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसके प्रमोटर जो हैं, इसमें होल्डिंग अभी आप देखेंगे रिसेंट में एक यहाँ पे दिनेश पटीदार हैं, इन्होंने जो कंपनी के प्रमोटर हैं और इन्होंने अभी रिसेंट में आप देखिए पीरियड यानी कि 30 सितंबर 2020 में एक ट्रांजैक्शन कंप्लीट की है, जिसमें इन्होंने तिरासी हज़ार एक सौ शेयर बाई किए हैं, एक्वायर किए हैं। ये देखिए यहाँ पे ट्रांजैक्शन टाइप एक्विजिशन दिखाया, दिखा रहा है, यानी कि एक्वायर किए हैं, जिसकी अगर आप वैल्यू निकालेंगे तो लगभग 1.5 करोड़ के शेयर इन्होंने बाई किए हैं अपनी कंपनी में। और इन्होंने एक्सचेंज को रिपोर्ट किया था 1 अक्टूबर को। तो रिसेंट में ये बहुत बड़ी ट्रांजैक्शन की गई है प्रमोटर के द्वारा, अपने शेयर को एक्वायर किया। यहाँ, यहाँ आप देखिए अब मार्केट टाइप यानी कि मार्केट से ही इन्होंने ये शेयर परचेज किए हैं। और इससे पहले अगर आप डाटा देखेंगे तो प्रमोटर पहले भी इसमें आप देखिए मार्च में यानी मार्च 18 मार्च को भी यहाँ पे देखिए एक्विजिशन किया गया था लगभग 20,000 शेयर का। उससे पहले आप देखेंगे 12 मार्च को भी लगभग 15,000 शेयर का एक्विजिशन किया गया था। तो आप पीछे का डाटा देखेंगे तो लगातार आप देखिए एक्विजिशन कर रही है कंपनी। और ये देखिए 20 में मतलब मार्च 2020 में भी ये यहाँ तक का डाटा है और ये यहाँ पे, और उसके बाद देखिए दिसंबर 2019 में भी यहाँ पे इन्होंने बहुत सारे शेयर को एक्वायर किया है। तो लगभग पिछले आ, कई महीनों से अगर आप देखेंगे तो कंपनी अपने शेयर को एक्वायर कर रही है। अगर आप इसको चार्ट पे, अभी मैं आपको चार्ट पे भी दिखाऊंगा, वहाँ पे आप देखिए जैसे जैसे इसकी प्राइस कंपनी के नीचे आती रही है वहाँ पे कंपनी के प्रमोटर आके इस कंपनी के शेयर को उन्होंने खरीदा है। इसका मतलब ये होता है कि अभी नीचे प्राइस चल रही है तो प्रमोटर यहाँ पे कम प्राइस पे उसको हम खरीद के रख रहे हैं, उनको ऐसा विश्वास है कि आने वाले समय में कंपनी का अच्छी परफॉर्मेंस रहेगी और शेयर प्राइस आगे ज़रूर ऊपर जाएगा, इस वजह से वो कंपनी के शेयर को एक्वायर कर रहे हैं। तो ये पॉजिटिव बात है, इसकी वजह से हम इस कंपनी की थोड़ी सी Analysis आपके साथ में शेयर करेंगे। और ऑलरेडी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है कि प्रमोटर खुद आके बाय कर रहे हैं, तो इस नो डाउट कि आने वाले समय में इस कंपनी को में हमें अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। तो अब हम आपको थोड़ा सा इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाना चाहेंगे। देखिए जून 2018 से अगर हम कंपेयर करें तो 47.70% की होल्डिंग थी। फिर उसके बाद देखिए आप सितंबर 2018 में इन्होंने यहाँ पे थोड़ी फिर से बढ़ाई 47.95% की होल्डिंग। फिर अगले क्वार्टर में देखिए 48.25% की होल्डिंग, यहाँ पे भी उन्होंने थोड़ी सी होल्डिंग को बढ़ाया। फिर इस इन तीन क्वार्टर में लगभग होल्डिंग इनकी सेम रही। उसके बाद में आप देखिए सितंबर 2019 में फिर से इन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ाना शुरू किया। यहाँ पे देखिए 48.31% की होल्डिंग, उसके बाद में दिसंबर 2019 में 48.84% की होल्डिंग। फिर आप देखिए मार्च 2020 में देखिए 49.14% की होल्डिंग, यहाँ पे भी उन्होंने अच्छी खासी होल्डिंग बढ़ाया। उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर आप देखिए लगभग साढ़े चार परसेंट की होल्डिंग यहाँ पे जून 2020 में इन्होंने इंक्रीज की है। तो यहाँ पे बहुत बड़ा एक जो है इन्होंने बहुत बड़ा जो है शेयर बाई किया है अपनी कंपनी में, लगभग साढ़े चार परसेंट की होल्डिंग यहाँ पे इन्होंने इंक्रीज की इस क्वार्टर में। अगर आप देखेंगे तो इसमें एफ I I तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टेड नहीं है, उनकी जीरो परसेंट होल्डिंग है। डी I I के पास में two point eight one percent की होल्डिंग है और बाकी जो होल्डिंग है वो नॉन इंस्टीट्यूशन के पास में 43.55% की होल्डिंग है। ठीक है, तो ये तो हो गया पूरा शेयर होल्डिंग पैटर्न, जिससे हमें ये निकल के आता है कि प्रमोटर पॉजिटिव है, एफ I S बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है इस कंपनी में, डी I S के पास में भी छोटा छोटा ही हिस्सा है, बाकी नॉन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर के पास में है, जिसमें आपके बहुत सारे H N I, retail investor वगैरह आ जाते हैं। ठीक है, अगर आप टेक्निकल में अगर आप देखेंगे तो देखिए वन डे में तो ये पॉजिटिव है, वन वीक में भी पॉजिटिव है, वन मंथ में भी पॉजिटिव है। वन मंथ में आप देखिए 28% तक का पॉजिटिव रिटर्न है, थ्री मंथ में आप देखिए 38% का पॉजिटिव रिटर्न है, सिक्स मंथ में आप देखिए 44% का पॉजिटिव रिटर्न है। तो आप देखिए लगभग छः महीने में कंपनी टर्न अराउंड हुई है। अगर वन ईयर में अगर आप देखेंगे तो फिफ्टीन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है, यानी कि ईयरली वाइज ईयर वन ईयर का कंपेयर करेंगे तो निगेटिव है, और शॉर्ट टर्म के पीरियड में अगर आप देखेंगे तो पॉजिटिव है। तो इसका मतलब ये कंपनी डाउन से अब धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रही है। ठीक है, तो अब हम इसका चार्ट भी अब देख लें। डिलीवरी परसेंटेज अगर आप यहाँ देखना चाहें, डिलीवरी परसेंटेज बहुत ज़्यादा मायने रखती है कि कितना वॉल्यूम ट्रेड हो रहा है और उसमें से कितने परसेंट की डिलीवरी होल्ड, शेयर होल्डर अपने घर ले जा रहे हैं। तो आप देखिए यहाँ पे 36% की डिलीवरी हुई है, यहाँ पे 69% की होल्डिंग हुई, डिलीवरी हुई, यहाँ पे 54% की डिलीवरी हुई है। तो डिलीवरी परसेंटेज भी अच्छा खासा है इस कंपनी में, जो कि एक पॉजिटिव संकेत हमें लगता है।
तो अब थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा। देखिए बुक वैल्यू तो लगभग एक सौ चौवन की है, बुक वैल्यू से ऊपर ही प्राइस ट्रेड कर रहा है, तो उस चीज़ को भी ध्यान में रखना ज़रूरी है क्योंकि अभी की कंपनी की जो फाइनेंशियल कंडीशन है उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है जिस, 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 जिसके हिसाब से उसमें होनी चाहिए। लेकिन प्रमोटर ये सोच रहे हैं कि आने वाले समय में ये हमारी स्थिति अच्छी हो जाएगी, इस वजह से वो इसमें अपने शेयर को यहाँ पे एक्वायर कर रहे हैं। तो आप प्रेजेंट में इसका फाइनेंशियल तो थोड़ा सा गड़बड़ है, लेकिन अगर आपको मैं क्वार्टरली रिजल्ट दिखाऊं, देखिए क्वार्टरली रिजल्ट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इनकी परफॉर्मेंस नेगेटिव ही रही है। लेकिन आप देखिए जून 2020 में इनके पास में देखिए यहाँ पे तो नेगेटिव में मतलब माइनस थ्री परसेंट का नेगेटिव इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था, यानी कि कंपनी लॉस पोस्ट कर रही थी। लेकिन जून में आप देखिए इन्होंने अच्छा खासा लगभग 11 करोड़ का यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट प्रॉफिट निकाला, तो लगभग 12% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इंक्रीज हुआ यहाँ पे। फिर आप देखिए इस क्वार्टर में भी यहाँ पे इनकी स्थिति सही होती दिखाई दे रही है। तो ये एक हमें शॉर्ट टर्म में अच्छा संकेत दिखाई दे रहा है कि कंपनी जहाँ पे नेगेटिव थी वहाँ पे अब कंपनी पॉजिटिव की तरफ बढ़ रही है। तो हो सकता है कि अब कंपनी की स्थिति धीरे-धीरे और सुधरे। तो जो 15% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ये निकाला है इन्होंने, यानी कि अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल किया है और सेल्स में ग्रोथ की है, तो जो एक कंपनी के लिए बहुत ही पॉजिटिव संकेत होता है, इस चीज़ को ध्यान में रखती रखिए। और यही पॉइंट मुझे अट्रैक्ट कर, कर रहा है इस कंपनी, इस कंपनी के फाइनेंशियल में। उसके बाद में आप देखिए ये यहाँ पे अगर ईयरली रिजल्ट देखेंगे तो इनके पास में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन लगभग 15-16% का था लगभग 2014-15 में, फिर उसके बाद में कम हुआ, फिर थोड़ा सा इंक्रीज हुआ, फिर 18% तक भी गया, फिर 16%। उसके बाद से 2019 के बाद से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो एक साल में इनकी परफॉर्मेंस बहुत डाउन हुई है और इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 3% का ही रह गया था। उसके बाद में आप ट्रेलिंग 12 मंथ में आप देखेंगे तो यहाँ पे अब इंक्रीज होना स्टार्ट हुआ है। तो अब हम चलते हैं इसकी बैलेंस शीट देखते हैं। बैलेंस शीट में देखिए दोस्तों, यहाँ पे इनके रिजर्व्स आप देखिए, यस एक साल को बस मतलब 2019 के बाद में 2020 तक की जो थोड़ी सी प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम इस एक साल में हमें दिखाई दी। उसके बाद में अब देखिए यहाँ पे इनके रिजर्व्स भी बढ़े हैं, हालाँकि बारोइंग भी यहाँ पे इनकी बढ़ी है और लायबिलिटी थोड़ी सी हमें कम होते हुए दिखाई दे रही है, तो ये थोड़ा सा पॉजिटिव पॉइंट है। बाकी यहाँ पे कैश फ्लो भी फिफ्टी, फिफ्टी करोड़ का जनरेट किया है, इन्वेस्ट भी कंपनी कर रही है। बाकी अपनी जो बारोइंग है उसको पे करने के इंटरेस्ट वगैरह है उसको पे करने के लिए भी यहाँ पे ये पैसा खर्च कर रही है, तो ये एक अच्छा संकेत है। और यहाँ पे लगभग नेट कैश फ्लो अगर आप देखेंगे तो 1 करोड़ का नेट कैश फ्लो भी है, जो कि पिछले साल के मुकाबले देखिए माइनस फाइव करोड़ का नेट कैश फ्लो था। तो यहाँ से थोड़ा सा कंपनी टर्न अराउंड हो रही है और प्रोमोटर भी इस पे पॉजिटिव है, जो कि मुझे अट्रैक्ट करता है कि इस कंपनी को हमें अपने वॉच लिस्ट में जरूर रखना चाहिए। उसके बाद में अगर आप देखेंगे इसका जो चार्ट अगर आप देखेंगे, चार्ट पे मुझे जो ये लेवल है, एक देखिए कोई भी कंपनी होती है एक उसका रेजिस्टेंस जोन होता है और एक उसका सपोर्ट जोन होता है। तो अभी देखिए यहाँ पे जो इसका था सपोर्ट जोन था, लगभग यहाँ पे इसका सपोर्ट जोन था, तो ये जोन जो है अगर इसको हम आ, आ, ये आ, मेज़र करें तो लगभग ये जोन जो था इसका वो सपोर्ट जोन था यहाँ से यहाँ तक। तो यहाँ पे कंपनी ने कंपनी के शेयर यहाँ पे बहुत ट्रेड हुए हैं और यहाँ पे इसके प्रमोटर ने इसमें एक्यूमुलेट किया है, अपनी शेयर होल्डिंग को बढ़ाया भी है। तो अब इसमें थोड़ा सा ब्रेकआउट आते हुए हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन ये ब्रेकआउट आएगा थोड़ा सा ये वाला जो पॉइंट है लगभग आप देखेंगे 280 से 310 का जो ये जोन है, इस जोन में कंपनी थोड़ा सा रेजिस्टेंस फेस करेगी और अगर इस जोन को कंपनी ने क्रॉस कर लिया तो इसमें बहुत ही अच्छी रैली हमें दिखाई देगी। तो इस कंपनी को आप रडार में रखिए, ये एक्यूमुलेशन जोन है, यहाँ पे आप शेयर को एक्वायर कर सकते हैं और यहाँ से यहाँ तक की आपको मूव मिल सकती है। तो अगर आप चाहें तो 10, 15, 20% रिटर्न के लिए तो यहाँ तक आप काम कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ इस प्राइस में आप एक्यूमुलेट कीजिए और जब ये प्राइस यहाँ पे ट्रेड करने लगे तो वहाँ पे भी आप एक्यूमुलेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको शॉर्ट टर्म में मोमेंटम ट्रेडिंग करनी है तो आपको इसके ऊपर बाई करना है तो आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है। और अगर ये प्राइस यहाँ नीचे आए तो आप वहाँ पे इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। तो दोस्तों आपको मैंने बता दिया इसमें रेजिस्टेंस जोन कौन सा है, सपोर्ट जोन कौन सा है, दोनों जोन में आपको कैसे काम करना है ये भी मैंने आपको बता दिया। आपको सपोर्ट जोन पे एक्यूमुलेट करना है और रेजिस्टेंस जोन में अगर आप चाहें तो 20% 30% के रिटर्न में आप सेटिस्फाइड हैं तो वहाँ पे आप अपनी पोजीशन को थोड़ा सा कम कर सकते हैं और आप वहाँ से कम कर सकते हैं। और फिर जैसे ही रेजिस्टेंस जोन यानी ये जोन लगभग 310 के ऊपर जब प्राइस निकले तो वहाँ पे आप फिर से आप अगेन इसमें बाइंग कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस कंपनी को आप अपने रडार में रखिए और इसको ज़रूर वॉच कीजिए। सपोर्ट जोन, रेजिस्टेंस जोन का ज़रूर ध्यान रखिएगा और देखिए इसमें कैसी परफॉर्मेंस आगे आने वाले समय में हमें दिखाई देती है। ये ये स्टॉक मेरे भी रडार में रहेगा और आप लोग इसको भी अपने रडार में रखिए। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में कुछ नए स्टॉक के साथ में, कुछ नई रिसर्च के साथ में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। और हाँ दोस्तों, थोड़ा सा टाइम कम मिल रहा है क्योंकि मैं रिसर्च में ज़्यादा टाइम लगा रहा हूँ, तो इसलिए वीडियो की जो फ्रिक्वेंसी है थोड़ी सी कम हो गई है, तो उसके लिए सॉरी। लेकिन जैसे भी मुझे टाइम मिलता रहेगा और अच्छे स्टॉक मिलते रहेंगे मैं आपके साथ में ज़रूर शेयर करता रहूँगा। बाकी मेरा टेलीग्राम चैनल है the way of growth के नाम से, आप उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जब मुझे वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता है तो वो स्टॉक मैं डायरेक्टली टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर देता हूँ, तो जिससे आप उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। बाकी टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you very much. आप अपना अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। Thank you.